एयरफोर्स का एक जवान शहादत के छप्पन साल बाद जब उसका शव मिलता है और छप्पन साल बाद जवान को जब उसके गांव, उसकी मिट्टी में आना होता है, तब उसे पता चलता है कि परिवार में ना तो अब माता-पिता बचे हैं, ना पत्नी बची है, ना अपना बेटा बचा है, सब कुछ उससे पहले ही खत्म हो चुका है, सबकी मौत हो चुकी है। शहादत, शव का इंतजार, और ये इंतजार इतना लंबा कि छप्पन साल तक का लंबा इंतजार। ये कहानी यूपी के सहारनपुर के शहीद मलखान सिंह की है, जिनका शव छप्पन साल बाद हिमाचल प्रदेश के रोहतास दर्रे से उनके गांव सहारनपुर लाया गया। मलखान सिंह एयरफोर्स में बतौर जवान के रूप में कार्यरत थे। साल 1968 में एक विमान हादसे में वो लापता हो गए थे। ये जो विमान हादसा है वो 7 फरवरी 1968 के रोहतांग दर्रे के पास हुआ था। इसमें कुल 102 सैनिक सवार थे। इस हादसे में मरने वाले चार लोगों की लाशें लंबे समय बाद आज जाकर बरामद हुई है या अब बरामद हो पाई है। ये भारत की सबसे लंबी और सबसे देर तक चलने वाली खोजी अभियानों में से एक है, जिसमें एक बड़ी सफलता तब हाथ लगी जब चार जवानों का पता चला। अधिकारियों का ये कहना है कि वो जवान जो छप्पन सालों से बर्फ की सतह से ढके हुए थे, छप्पन साल बाद आज उन्हें ढूंढ निकाला गया है। छप्पन साल बाद जब मलखान सिंह के शव को उनके बैच नंबर के आधार पर पहचान किया गया, तब ये खबर बहुत तेजी से वायरल होने लगी। ये खबर सामने आने लगी कि मलखान सिंह, उनके परिवार वाले, उनके जिले वाले कैसे शोकमग्न हैं और दूसरी तरफ कैसे गौरव का माहौल बना हुआ था। एक साथ शोक और गौरव का ये जो अनोखा दृश्य था, वो देखकर देखने वालों की आंखें डगमगा जा रही थी, या ये कह दिए कि आंखों में आंसू भर जा रहा था। छप्पन साल बाद मलखान सिंह के परिवार वाले बहुत कुछ कहना चाहते थे, वो बताना चाहते थे कि छप्पन साल में परिवार में कितना कुछ बदल गया है, परिवार में अपना कहने को अब कौन ही बचा है। मलखान सिंह के जो छोटे भाई हैं श्यामपाल सिंह, उनका कहना है कि अगर ये शव पहले मिल गई होती तो शायद अंतिम संस्कार का सौभाग्य उनकी पत्नी और बेटे को भी मिल पाता। पत्नी शीलावती और बेटा राम प्रसाद आखिरी सांसों तक पिता के इंतजार में गिन गिन कर उनकी आखिरी सांसें थम गई। ये कहना किसी और का नहीं, मलखान सिंह के भाई का था। इंतजार भी छोटा मोटा इंतजार थोड़ी था, एक साल दो साल का इंतजार नहीं था, पूरे पूरे छप्पन सालों का इंतजार, वो भी इंतजार ऐसा कि कोई आश होती और जाती भी नजर नहीं आ रही थी। ये कहा भी नहीं जा रहा था कि कभी मलखान सिंह को पाया भी जा सकेगा। अब मलखान सिंह के कहने के लिए तो सिर्फ उनका एक अपना पोता बचा है परिवार में उनकी आखिरी निशानी के रूप में। मलखान सिंह के पार्थिव शरीर को जब भारतीय वायुसेना द्वारा उनके पैतृक गांव फतेहपुर लाया गया तब लोग जो है हजारों की संख्या में वहां मौजूद थे। अंतिम संस्कार के लिए चारों तरफ से सिर्फ एक ही नारा गूंज रहा था, वो मलखान सिंह अमर रहे का नारा था। शोर था, जोश था, लेकिन आंखें नम थी। मलखान सिंह के जो पोते हैं गौतम, उन्होंने मुखाग्नि दी और पूरे सैन्य सम्मान के साथ उनका अंतिम संस्कार संपन्न हुआ। गांव वाले लोगों का कहना है कि सरकार अगर इन्हें, मलखान सिंह को अगर शहीद का दर्जा देती है तो बड़े सौभाग्य की बात होगी। परिवार वालों को अगर कोई आर्थिक सहायता, उचित आर्थिक सहायता प्रदान कर दे तो और अच्छी बात होगी। ग्रामीणों का ये तक कहना है कि छप्पन साल का लंबा इंतजार बड़ा पीड़ादायक रहा। परिवार में बहुत कुछ था जो खराब चल रहा था। कहने वाले तो ये कहते हैं कि परिवार एक बड़ी आर्थिक तंगी झेल रहा है, हालात इतने खराब हैं कि इनके दोनों पोतों को रोजी रोटी के लिए मजदूरी तक करना पड़ रहा है। ये है परिवार के आर्थिक हालात। मलखान सिंह जी सहारनपुर के थाना नौतनवा क्षेत्र के फतेहपुर गांव के रहने वाले थे। मलखान सिंह का जन्म जो है वो 18 जनवरी 1945 को हुआ था। जब ये लापता हुए थे तब इनकी उम्र मात्र 23 साल की थी। हादसे के बाद इनका पता लगाने का बहुत प्रयास किया गया, लेकिन इनका कोई पता लग ही नहीं पा रहा था। मलखान सिंह के माता-पिता और परिवार के अन्य सदस्य इनके लौटने की आश में सालों का इंतजार करते रहे, लेकिन अफसोस कि कोई जानकारी हाथ लगने वाली ही नहीं थी, कोई जानकारी हाथ ही नहीं लगती थी। परिवार आश करता रहा, करता रहा, करता रहा और आखिरकार आश भी टूट गई और सांस भी। विमान क्रैश की खबर मलखान सिंह के परिवार को बुरी तरीके से तोड़ चुकी थी और मलखान सिंह के लापता होने की बात जब उनकी पत्नी शीलावती को पता चली थी तब उनकी शादी मलखान सिंह के छोटे भाई चंद्रपाल सिंह के साथ करा दी गई थी, क्योंकि एक क्योंकि इस हादसे के समय शीलावती गर्भवती थी और उनके एक बेटे राम प्रसाद की उम्र महज डेढ़ साल की थी। हालांकि परिवार मलखान सिंह के मौत की कभी पुष्टि नहीं करता था। परिवार ये कभी नहीं मानता था कि मलखान सिंह शहीद हो चुके हैं, मृत्यु हो चुके हैं और अब वो कभी नहीं लौटेंगे। ऐसा परिवार आज तक नहीं माना, जबकि छप्पन साल हो चुके थे। इसीलिए जब पितरपक्ष चल रहा था उस समय भी उनकी आत्मा की शांति के लिए कोई तर्पण संस्कार वगैरह भी परिवार आज तक नहीं किया, क्योंकि परिवार को इस बात की शायद आश रही होगी कि कभी तो लौट कर आएंगे, कभी तो लौट कर आएंगे और कभी तो लौट कर आएंगे। लेकिन मलखान सिंह लौट कर आए, जिंदा नहीं, तिरंगे में लपेटे हुए एक शहीद के रूप में। बाकी जवान के रूप में जब कोई भी अपने शरीर पर वर्दी पहनता है और घर पर माँ का पैर छूकर निकलता है तो वो यही कहकर जाता है, आऊंगा तो माँ जरूर, या तो जिंदा लौट कर आऊं या तिरंगे में लपेट कर लौट कर आऊं। ये, ये कहना बहुत बड़ी बात होती है। ये कहना बहुत हिम्मत की बात होती है। और मैं यहाँ से उन सभी जवानों को एक बड़ा सलाम देना चाहती हूँ जिनके अंदर इतना गट्स है, इतनी हिम्मत है, जो अपनी भारत माता के लिए अपना कोटि कोटि न्यौछावर करने को तैयार होते हैं। उन्हें इस बात का इल्म तक नहीं होता, दर्द तक नहीं होता कि सीने पर कब गोली खा जाएंगे, लेकिन तब भी वो लड़ रहे होते हैं सिर्फ हमारे लिए, अपने वतन के लिए, अपनी भारत माँ के लिए। ऐसे तमाम जवानों को Bharat ek nayi soch हमेशा सलाम करता है और करता रहेगा। बाकी मलखान सिंह की आत्मा को शांति मिले ऐसी हमारी प्रार्थना है। हम उम्मीद करते हैं कि परिवार वालों को जो उनकी मांगे हैं वो ज़रूर पूरी की जाएगी, कोई आर्थिक सहायता भी दी जाएगी और इन्हें शहीद का दर्जा भी दिया जाएगा। गांव वालों की पहचान और नाम मलखान सिंह के साथ की जाए, ऐसी हमारी मांग है और सरकार मुझे लगता है ऐसा ज़रूर करेगी। बाकी आपको क्या लगता है वो हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताइएगा। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो ज़रूर करिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को शेयर करिए, हर भारतवासी को पहुंचाइए और बताइए कि देश का जवान कितनी शिद्दत से, कितनी प्यार से अपने देश के लिए सब कुछ न्यौछावर करने के लिए, सर्वस्व न्यौछावर करने के लिए 24 घंटा तैयार होता है। सोचिए ना कि वो जवान जब सरहदों पर खड़ा होता होगा, जब सामने से मौत आती दिखती होगी, तब भी वो कैसे डट कर खड़ा रह जाता है, तब भी गोली आते वक्त भी वो अपने सीने को आगे कर अपने देश को बचाने की हिम्मत रखता है। वो हमारे देश के, हमारे भारतीय जवानों में ही देखने को मिल सकता है। बाकी आप अपनी राय जवानों के प्रति आपकी अपनी संवेदना आप हमें कमेंट सेक्शन के माध्यम से लिखकर ज़रूर बता सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, आपने ये वीडियो यहाँ तक देख लिया है। वीडियो शेयर ज़रूर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर आप अपना सपोर्ट भी हमें जता सकते हैं, दिखा सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।